Assalamu alaikum friends, hope you all are fine. Today we will discuss chapter number 2, first year physics chapter number 2 Scalar and vector के तमाम MCQs जो NTS के पास पेपर में आए हैं 2010 हमने क्या किया था फर्स्ट लेक्चर के अंदर 2001 से लेकर 2009 तक जितने भी MCQs आए थे वो हमने डिस्कस किए थे। आज हम 2010 से लेकर 2019 तक जितने भी MCQs आए हैं वो आज हम lecture 2 के अंदर डिस्कस करेंगे। I hope आपने ना फर्स्ट लेक्चर लाजमी देखा होगा। Then आप ये lecture नंबर 2 है हमारे पास जो आज हम डिस्कस करेंगे। lecture नंबर 1 भी हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया था, इंशाल्लाह lecture नंबर 2 भी आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये इन लेक्चर्स को देखने से पहले, MCQs वाले लेक्चर्स को देखने से पहले आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके chapter number 2 the scalar and vector के नाम से प्लेलिस्ट में है, आप वो जा, वहाँ जाके आप क्या करें, तमाम वीडियोस देखें। lecture 1 से लेकर lecture 9 तक जितनी भी वीडियोस है वो तमाम देखें, फिर आप ये MCQs देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको ये बहुत अच्छे से समझ आएंगे। सो फ्रेंड, चलते हैं अपने टॉपिक की तर, अपने MCQs की तरफ। 2010 का MCQs है 22। सो फ्रेंड्स, हमें दिया हुआ है P1 and P2 are two position vector making angle theta 1 and theta 2 with positive with positive x axis respectively. हमें दिया हुआ है दो पोजीशन वेक्टर्स हैं, एक P1 है और एक P, P2 है, जिनका एंगल बन रहा है थीटा 1 और थीटा 2, किस पर, एक्स एक्सिस पर respectively. Find their vector product. हमें क्या फाइंड करना है, वेक्टर प्रोडक्ट फाइंड करना है। व्हेन, जब P1 हमारे पास क्या है 12 सेंटीमीटर, P2 हमारे पास 9 सेंटीमीटर है, थीटा 1 हमारे पास 30 डिग्री है और थीटा 2 हमारे पास 90 डिग्री है। सो फ्रेंड्स, हमें क्या दिया हुआ है, P1 दिया हुआ है और P2, मतलब कि P1 और P2 हमें क्या फाइंड करना है, वेक्टर प्रोडक्ट फाइंड करनी है। वेक्टर प्रोडक्ट फाइंड करने का फॉर्मूला है P1 P2 बराबर है P1 P1 P2 बराबर है P1 P2 sine theta के। अब हमारे पास क्या है, हमें दिया हुआ है दो थीटा 1 और थीटा 2। थीटा 1 क्या है 30 और थीटा 2 क्या है 90। तो हमने क्या किया, एक्स एक्सिस पर एक प्लेन बनाया, हमने दो वेक्टर बनाए, एक P1 है और एक P2 है। P1 क्या है 30 डिग्री और P2 क्या है 90 डिग्री। अब इन दोनों के दरमियान कितना स्पेस है, मतलब कि अगर हम 90 को 30 से माइनस, सॉरी हाँ ठीक है, 90 को 30 से माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा 60 डिग्री। तो इन दोनों के दरमियान जो एंगल बन रहा है वो कितने का बन रहा है 60 डिग्री का। तो हमने क्या लिखा P1 P2 sine theta, theta की जगह 60 लिखा, मतलब P1 की वैल्यू क्या है 12 सेंटीमीटर, 12 लिखा, P2 की 9, ठीक है, और साइन 60, साइन 60 बराबर होता है जो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है पाए Under root three upon two, ठीक है। ट्वेल्व नाइन से क्या होता है? वन ज़ीरो एट, ठीक है। साइन थीटा की हमने क्या, साइन सिक्सटी जो बराबर होता है हमने वो वैल्यू लिखी, ठीक है। अब क्या हो रहा है, टू, अब वन ज़ीरो एट मतलब डिवाइड हो रहा है ना टू से, तो टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन और ठीक है, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन और टू फोर ज़ा एट, ठीक है। अब हमारे पास क्या वैल्यू आ गई, fifty four, fifty four under root three. अब हम देखते हैं हमारा एमसीक्यूज कौन सा करेक्ट है। ए दिया हुआ है thirty seven under root seven, B दिया हुआ है fifty four under root three, C दिया हुआ है forty nine under root two, D दिया हुआ है thirty three under root five, nine और ई दिया हुआ है twenty three under root nine. तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, fifty four under root three. हमने क्या किया, डिटेल में इसको सॉल्व किया ताकि आप लोगों को आसानी हो सके। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है हमारे पास, explain the scalar product of K. K का स्केलर प्रोडक्ट फाइंड करना है, मतलब एक्सप्लेन करना है हमें। आई प्लस जे दिया हुआ है, where I J and K represent unit vector. I J और के किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, यूनिट वेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है along X Y and Z, सही ना। ये कौन सी एक्सिस पर है, X Y and Z axis पर, of three dimension rectangular coordinate system. तो फ्रेंड्स हमें एक्सप्लेन करना है स्केलर प्रोडक्ट, ठीक है ना, जो कि के आई और जे दिया हुआ है, ठीक है। अब हमें क्या आई जे और के क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस को। ये क्या है, three dimensional rectangular coordination system है। अब हमें पता है जब ये तीनों क्या हो, एक्स एक ही एक्स मतलब कि एक्स एक्सिस भी है हमारे पास, वाई एक्सिस भी है और जेड एक्सिस भी है, तो स्केलर प्रोडक्ट है के का क्या होगा हमारे पास, ज़ीरो। तो ज़ीरो क्या है, करेक्ट आंसर है। Then हमारे पास टू थाउजेंड इलेवन का एमसीक्यूज है, all of the following scalar product except. तो अब हमें बताना है कि वो कौन सा है जो स्केलर प्रोडक्ट नहीं है। टेम्परेचर स्केलर प्रोडक्ट है, डेंसिटी स्केलर प्रोडक्ट है, वॉल्यूम स्केलर प्रोडक्ट है, फोर्स क्या है, स्केलर प्रोडक्ट नहीं है, और स्पीड भी क्या है, स्केलर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है हमारे पास, डी, फोर्स। Then हमारे पास दिया हुआ है twenty five, R one and R two, क्या दिया हुआ है, R one and R two are two position vector. हमारे पास क्या है, आर वन are to क्या है, दो पोजीशन वेक्टर हैं, इनके एंगल बन रहे हैं थीटा वन और थीटा टू। पोजीशन किस पे है, एक्स एक्सिस पर है respectively. Their vector product is, इसकी वेक्टर प्रोडक्ट क्या है, वो उसी तरह फाइंड होगा जैसे कि हमने टू थाउजेंड नाइन के अंदर सॉल्व किया था। सो फ्रेंड्स इसका फार्मूला क्या है हमारे पास, आर वन हमें दिया हुआ है फोर सेंटीमीटर, are to हमारे दिया हुआ है थ्री सेंटीमीटर, थीटा हमें दिया हुआ है थर्टी डिग्री और थीटा टू दिया हुआ है हमें नाइन्टी डिग्री। तो अब हमें आंसर देखना है। ए हमारे पास है ट्वेल्व under root three, six under root three, six under root twelve, twelve under root six, three under root six. तो आए हम चेक करते हैं कि ये आंसर सही है या गलत। सो फ्रेंड्स, हमें दो पोजीशन वेक्टर दिए हुए हैं, एक आर वन और एक are to. Are one क्या है हमारे पास थर्टी और are to क्या है हमारे पास सिक्सटी डिग्री। इनके इनके दरमियान जो एंगल बन रहा है वो किसका बन रहा है, थर्टी का बन रहा है। क्यों? थर्टी को अगर हम माइनस करें, सिक्सटी को हम माइनस करेंगे थर्टी से, तो कितना एंगल बनेगा, थर्टी डिग्री, इन दोनों के दरमियान जो बन रहा है। अब हम क्या करेंगे, अब हमें पता है आर वन बराबर है, मतलब कि R one dot R two बराबर है R one R two sine theta के। तो आर वन हमें क्या दिया हुआ है फोर, are to हमें क्या दिया हुआ है थ्री। साइन थर्टी हमें पता है किसके बराबर होता है, sine thirty under root three upon two के। तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो सिक्स अंडर रूट थ्री हमारे पास क्या है, करेक्ट आंसर है। तो क्या है, B is the correct answer. Then two thousand twelve है, टू थाउजेंड ट्वेल्व में पूछा जा रहा है question number twenty six, if A vector two i plus three j minus k, B vector हमारे पास है four i plus two j minus two k, find a vector x parallel to A but has magnitude of B. So friends, इसमें हमें कहा जा रहा है, इसमें हमें कहा जा रहा है कि वेक्टर एक्स फाइंड करो जो कि ए, ए के तो पैरेलल होना चाहिए और उसका मैग्नीट्यूड जो होना चाहिए वो बी वाला होना चाहिए। सो फ्रेंड्स, कैसे हमें क्या फाइंड करना है, एक्स फाइंड करना है, एक्स वेक्टर एक्स फाइंड करना है। तो हमारे हमें क्या करना चाहिए, अब देखो, अब हमें पता है जब हम किसी वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से के साथ डिवाइड करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, यूनिट वेक्टर आता है, सही है ना, यूनिट वेक्टर आता है। यूनिट वेक्टर को हम ऐसे भी शो कर सकते हैं और ऐसे भी, मैग्नीट्यूड। सो फ्रेंड्स, अब हमें पता है कि यूनिट, यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला है A magnitude upon A, A vector upon A का मैग्नीट्यूड बराबर है अंडर रूट बी के, ठीक है। हमने क्या किया, ए की वैल्यू लिखी अंडर रूट, अब मैग्नीट्यूड हमारे पास क्या है ए, हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू लिखेंगे, ठीक है, अंडर रूट के अंदर। अब हमारे पास क्या है, B under, under root B, under root B की वैल्यू लिखी। अब हम क्या करेंगे, इनको क्या करेंगे कि स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन और टू वन ज़ा टू, ठीक है। अब हमारे पास आया फोर नाइन और टू प्लस करेंगे तो हमारे पास क्या देगा फोर्टीन, अंडर रूट फोर्टीन, ठीक है, अंडर रूट फोर्टीन आया। और ये क्या है, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, मतलब sixteen plus four plus four, तो हमारे पास क्या आ गया, ट्वेंटी फोर आ गया। अब हम अब हमें पता है ये भी अंडर रूट में, ये भी अंडर रूट में, तो हम इनको क्या कर देंगे, एक साइड, एक साइड पर कर देंगे। हमने एक साइड पे किया। अब हम fourteen upon twenty four upon fourteen, fourteen का अंडर रूट निकालेंगे तो क्या आ जाएगा सेवन, ठीक है। हमने अंडर रूट को कैंसिल किया फोर्टीन से, तो क्या है सेवन, तो under root twelve upon seven two i plus three j minus k हमारे पास क्या है, करेक्ट आंसर है। सो फ्रेंड्स का मतलब है A is the correct answer, under root twelve upon seven two i plus three j minus k is the correct answer. Question number twenty seven है, इफ़ ए वेक्टर बराबर है three i plus six j minus two k के, then unit vector parallel to A vector, parallel किसके है, A vector, unit vector parallel है ए वेक्टर के, विल बी क्या होगा। सो फ्रेंड्स हमें क्या दिया हुआ है, ए वेक्टर दिया हुआ है, हमें यूनिट वेक्टर फाइंड करना है। अब हमें पता है यूनिट वेक्टर फाइंड करने का क्या फॉर्मूला है। हम क्या करते हैं, वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, ताकि हमारे पास क्या आ जाए, यूनिट वेक्टर आ जाता है। सॉल्यूशन हमारे पास है ए यूनिट वेक्टर बराबर है vector upon magnitude, its magnitude. So friends three i plus six j minus two k, हमने क्या किया, ए वेक्टर की वैल्यू लिखी जो हमें क्वेश्चन में दी हुई थी। अब हमने वेक्टर का वो लिखा under root three three square six square minus two square, two two square, three three ज़ा नाइन हो गया, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स हो गया, टू टू ज़ा फोर हो गया, ठीक है। नाइन थर्टी सिक्स और फोर को हम प्लस करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, फोर्टी नाइन आ जाएगा। फोर्टी नाइन का अंडर रूट निकालेंगे तो क्या आ जाता है, सेवन आए, सेवन आ जाता है। तो थ्री मतलब कि सेवन सेवन से क्या होता है, फोर्टी नाइन होता है। अब हमारे पास क्या आया, three i upon seven plus six j upon seven minus two k upon seven. अब हम देखते हैं हमारा करेक्ट आंसर क्या है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है, three i three upon seven i plus six upon seven j minus two upon seven k, B is the correct answer. Then हमारे पास है टू थाउजेंड थर्टीन का एम सी क्यूज। टू थाउजेंड थर्टीन में एम सी क्यूज में क्या कह रहे हैं, द वर्क डन इन, वो कहा जा रहा है the work done in moving an object along a straight line from, हमें क्या हुआ है, आर वन दिया हुआ है थ्री टू माइनस वन, सही है ना, टू are to दिया हुआ है टू वन फोर, ठीक है। In a force, force find which is given by, अब हमें ये क्या है, एमसीक्यूज दिया हुआ है, हमें आर वन भी दिया हुआ है, are to भी दिया हुआ है, जो कि स्ट्रेट लाइन पे, मतलब कि वर्क डन, वर्क डन है एक स्ट्रेट लाइन में हम ऑब्जेक्ट को क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं थ्री टू माइनस वन से लेकर थ्री टू वन फोर तक। फोर्स जो बराबर है four i minus three j plus two k के बराबर है।
और हमें क्या, हमें डिस्प्लेसमेंट फाइंड करनी है। अब हम क्या करेंगे, are to को माइनस करेंगे आर वन से, मतलब कि बाद वाले से पहले वाले को क्या कर देते हैं हम, माइनस करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आप खुद ही सॉल्व करिएगा। इसका फॉर्मूला है हमारे पास डेल्टा आर बराबर है R two minus R one के। हमने क्या करा, बाद वाले को पहले वाले से माइनस किया तो हमारे पास वैल्यू जो दी हुई है three two minus one two one four. हम क्या करेंगे, इसको इससे माइनस करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। देन हम क्या करेंगे, वर्क डन का फॉर्मूला लिखेंगे। वर्क डन का फॉर्मूला हमारे पास बराबर होता है फोर्स अपॉन डिस्प्लेसमेंट, मतलब कि डेल्टा आर, हम डेल्टा आर की जो वैल्यू हमारे पास निकली है हम क्या करेंगे, उसको फोर्स से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। देन हम क्या करेंगे, उसको ऐड करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाए, हमारे पास आंसर आ जाएगा। हमारे पास आंसर क्या आएगा, फिफ्टीन आएगा। सो फ्रेंड, ये रिपीटेड क्वेश्चन है जो मैंने आपसे डिस्कस किया। टू थाउजेंड थर्टीन के अंदर भी एमसीक्यूज आया और टू थाउजेंड फिफ्टीन के अंदर भी ये एमसीक्यूज आया है और टू थाउजेंड नाइन के अंदर भी ये एमसीक्यूज आया है। सो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर हमारे पास क्या है, फिफ्टीन। देन हमारे पास टू थाउजेंड फोर में जो एमसीक्यूज पूछा गया है, the scalar product of two i minus j plus three k three i plus two j minus k is, हमारे पास क्या है, स्केलर प्रोडक्ट है two i minus j plus three k, three i plus two j minus k. अब तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, वन। जब हम इसको इससे करेंगे तो हमारे पास क्या आंसर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब हम सोच रहे हैं कि कैसे आ जाएगा, देखें हमने क्या किया है, जब हम टू को थ्री से, टू में से थ्री गए कितना आया, वन आया, टू में से वन गए वन आया, थ्री में से वन गए टू आया, ठीक है ना। अब हमारे पास क्या है, अब हमारे पास क्या है, थ्री, थ्री में से हम माइनस करेंगे टू को तो हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, वन। तो one is the correct answer. ये करके सॉल्व करके देखिएगा आप, इंशाल्लाह आपको आंसर मिलेगा। देन हमारे पास है टू थाउजेंड फिफ्टीन का MCQ, two force of magnitude ten newton, ten newton and twenty newton act on a body is direction making angle thirty thirty, thirty degree and sixty degree respectively with x axis. What is the resultant force? हमारे पास क्या है, दो फोर्स हैं जिनका मैग्नीट्यूड हमारे पास ten newton and twenty newton act हो रही है डायरेक्शन विथ मेकिंग एंगल दरमियान जो एंगल बन रहा है वो थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री का बन रहा है, किस पर, एक्स एक्सिस पर। इसका क्या करना है हमें, what is the resultant force, resultant force find करनी है। हमारे पास क्या है, एक्स एक्सिस पर दो मैं फोर्सेस हैं, एक ए, क्या है का मैग्नीट्यूड टेन न्यूटन, जिसका मैग्नीट्यूड क्या है ten newton and twenty newton, ठीक है।
फोर्स वन हमारे पास थर्टी डिग्री है और फोर्स टू हमारे पास सिक्सटी डिग्री है। सो फ्रेंड हमें रिजल्टेंट फाइंड करना है, रिजल्टेंट फोर्स हमें फाइंड करना है। रिजल्टेंट का फॉर्मूला हमारे पास है under root A square plus B square plus two A B cos theta, ठीक है ना। अब हमारे पास क्या है, एक जो फोर्स दी हुई है टेन और एक ट्वेंटी। अब ए बी लिखा हमने, टू का टू लिखा, ए की वैल्यू टेन है, बी की वैल्यू ट्वेंटी है, सही ना। कोस थर्टी क्यों, क्योंकि सिक्सटी और थर्टी के दरमियान जो बड़ा दरमियान वाली डिग्री लिखें, दरमियान वाला क्या लिखेंगे, एंगल लिखेंगे। इन दोनों के दरमियान जो एंगल बन रहा है वो किसका बन रहा है, थर्टी डिग्री, तो थर्टी डिग्री लिखा, ठीक है। कोस थर्टी किसके बराबर होता है, जीरो पॉइंट नाइन के बराबर होता है। सो फ्रेंड्स मैंने कोस और नाइन्टी की जो कोस और साइन की जो वैल्यूज़ निकालना मैंने विदाउट कैलकुलेटर भी सिखाई हैं। आप मेरी प्ले लिस्ट पे जाएंगे, वहाँ पर आप चेक करेंगे, इंशाल्लाह आपको वो भी मिलेगा। हंड्रेड को हंड्रेड से, टेन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड आएगा, टू हंड्रेड ट्वेंटी को ट्वेंटी से करेंगे तो फोर फोर हंड्रेड आएगा, ठीक है। अब क्या है, टू टेन को टेन और ट्वेंटी, अब कोस थर्टी किसके बराबर है, जीरो पॉइंट नाइन के, जीरो पॉइंट नाइन आ गया। अब टेन को प्लस करें, हम टेन में प्लस करेंगे फोर्टी तो फाइव हंड्रेड, फोर हंड्रेड, मतलब टेन मतलब हंड्रेड को प्लस करेंगे फोर हंड्रेड से तो फाइव हंड्रेड आएगा। और टू को मल्टीप्लाई करेंगे टेन से, पहले हम क्या करेंगे, टू को मल्टीप्लाई करेंगे टेन से तो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी को हमने मल्टीप्लाई किया टेन से तो हमारे पास क्या आ गया, टू हंड्रेड आ जाएगा। टू हंड्रेड को हम मल्टीप्लाई करेंगे टू से और मल्टीप्लाई करेंगे जीरो पॉइंट नाइन से तो क्या आ जाएगा, थ्री से थ्री हंड्रेड सिक्सटी, मतलब थर्टी सिक्स, थ्री हंड्रेड सिक्सटी आ गया। अब थ्री हंड्रेड सिक्सटी को फाइव हंड्रेड से प्लस करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एट सिक्सटी आ जाएगा। एट सिक्सटी का हम अंडर रूट निकालेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी नाइन। तो हमारे पास रिजल्टेंट क्या निकला, ट्वेंटी नाइन। सो फ्रेंड्स हमारे पास करेक्ट आंसर क्या है, ट्वेंटी नाइन। आप लोग सोच रहे होंगे इतना ब्लर ब्लर क्यों है ये पेजेस। सो फ्रेंड्स ये मेरे पास पीडीएफ में पड़े थे तो मैंने इसको क्या किया है, इनको मैंने प्रिंट आउट निकलवाया है, जिसकी वजह से ये थोड़े से ब्लर हैं, थोड़ा समझने में मुश्किल हो रही है, लेकिन जब भी मैं रीड आउट कर रही हूँ आप थोड़ा इंशाल्लाह अच्छे से समझ जाएंगे। मेरी पूरी कोशिश है कि मैं आप लोगों की हेल्प करूँ। सो फ्रेंड इसी वजह से मैं तमाम MCQs जो चैप्टर मैं कंप्लीट करूँगी उसके तमाम जितने भी पास पेपर में MCQs आए होंगे वो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी। सो फ्रेंड ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, what is the projection of E two I minus three J plus six K into the direction of vector F बराबर है I plus two J plus two K.
इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, प्रोजेक्शन फाइंड करना है, जो कि ई मतलब कि ई का जो प्रोजेक्शन है वो किस पर है, एफ के ऊपर है। सो फ्रेंड चलते हैं डिटेल की तरफ। फॉर एग्जांपल हमारे पास क्या है, दो वेक्टर हैं, सही ना, एक ए वेक्टर है और एक बी वेक्टर है। ए का मतलब कि अब बी का जो प्रोजेक्शन है वो ए के ऊपर पड़ रहा है, ठीक है। अब हम ए का प्रोजेक्शन जो है वो बी के, बी का प्रोजेक्शन है वो ए के ऊपर पड़ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि ए डॉट बी बराबर है ए बी ए के। इसी तरह अब इसी तरह हमारे पास क्या है, दो वेक्टर हैं, एक ए है और एक बी है, सही है ना। अब इसमें हमें पता चल रहा है कि बी का प्रोजेक्शन पड़ रहा है ए के ऊपर, इसलिए बी ए बराबर है बी ए बी के। अब हमारे पास क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, ई और एफ दिया हुआ है। हमने क्या किया, दो वेक्टर लिए जिसका प्रोजेक्शन ई का प्रोजेक्शन पड़ रहा है एफ के ऊपर। अब हमारे, अब हमें पता है, अब एफ वेक्टर मतलब एफ डॉट ई बराबर है एफ ई एफ के। सो फ्रेंड्स अब ये जो प्रोजेक्शन है यहाँ पे क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हम वहाँ ले जाएंगे, डिवाइड कर, ये जो यहाँ पे क्या कर रहा है, एफ मल्टीप्लाई कर रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है, वहाँ डिवाइड करेगा, ठीक है ना। F dot E upon F is equal to E F. हमें क्या फाइंड करना है, projection of E F find करना है। हम क्या करेंगे, एफ की वैल्यू लिखेंगे, ई की वैल्यू लिखेंगे, फिर एफ की वैल्यू लिखेंगे, सही है। ई एफ फाइंड करना है, हमने इसको इससे मल्टीप्लाई किया है तो हमारे पास क्या आंसर आएगा, टू माइनस सिक्स प्लस ट्वेल्व, सही ना। इसको इससे करेंगे, वन वन ज़ा वन होता है, टू टू ज़ा फोर होता है, टू टू ज़ा। अब फ्रेंड्स क्या किया हमने, जब हम इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, अब हम करके देखते हैं। टू वन ज़ा टू, सही है ना, थ्री टू ज़ा सिक्स और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, ट्वेल्व आया। माइनस प्लस जो भी जो साइन है वो क्या हो गए, आपस में मल्टीप्लाई हो गए, ये आ गया हमारे पास। और जब हम इसको ऐड करेंगे तो हमारे पास थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब क्या है, two minus six plus twelve, six में से टू गए तो माइनस फोर आ गया, minus four plus twelve, twelve में से फोर गए तो क्या है, एट, एट अपॉन थ्री क्या है हमारे पास आंसर है। इसका मतलब ये है ई का जो प्रोजेक्शन पड़ रहा है एफ के ऊपर, उसका, उसका डायरेक्शन ऑफ वेक्टर की वैल्यू क्या है हमारे पास, eight upon three, eight upon three, तो B is the correct answer. Then हमारे पास 2007 में MCQs पूछा गया है, which pair include a vector quantity and scalar quantity respectively. वो कौन सा पेयर है जो इंक्लूड कर रहा है वेक्टर क्वांटिटी और स्केलर क्वांटिटी को। पावर एंड स्पीड ए हमारे पास है, बी हमारे पास वर्क पोटेंशियल एनर्जी, सी हमारे पास डिस्प्लेसमेंट एंड एक्सेलरेशन और डी हमारे पास है फोर्स एंड काइनेटिक एनर्जी। तो D is the correct answer. Then हमारे पास है 2019 का MCQs जो कि 2019 में हम पूछा गया है। The vector product of two vector A and B is dash vector A and B. हमारे पास दो वेक्टर है ए एंड बी, उनका जो प्रोडक्ट क्या बन रहा है ए और बी, कहाँ बनेगा ये बताना है। ए हमारे पास है equal to product of magnitude of in the plane parallel perpendicular to plane containing, और डी हमारे पास है less in magnitude than product of magnitude of. तो करेक्ट आंसर क्या है C, perpendicular to plane containing. Then हमारे पास है थर्टी फोर। थर्टी फोर क्या है हमारे पास द, ये भी 2019 के अंदर MCQs पूछा गया है। The scalar और dot product of vector three I minus two J plus four K and two I plus two J minus three K is. हमें क्या करना है, क्रॉस प्रोडक्ट मतलब कि डॉट प्रोडक्ट फाइंड करना है। अब हमें पता है ए डॉट बी बराबर होता है, ए डॉट बी बराबर होता है बी डॉट ए के। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आंसर क्या आ जाएगा, माइनस टेन। सो फ्रेंड्स, आज हमने डिस्कस किए 2010 से लेकर 2019 तक जितने भी पास पेपर में, NTS के पास पेपर में, डाओ के पास पेपर में, KMDC के पास पेपर में जितने भी MCQs आए थे वो आज हमने यहाँ डिस्कस किए हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरा ये लेक्चर समझ आया होगा, पसंद आया होगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये लेक्चर समझ आया, पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो बच्चे इस टेस्ट को देने वाले हैं वो भी इन MCQs से वाकिफ़ हो सकें। सो फ्रेंड्स, तो हमने क्या किया है, 2001 से लेकर 2019 तक जितने भी MCQs आए थे आज वो हमने यहाँ डिस्कस कर लिए हैं। सो फ्रेंड, ये है आंसर की 2009 से लेकर 2001 से लेकर 2019 तक जितने भी MCQs आए ये इनकी आंसर की। हमने 1 से लेकर 34 MCQs का मतलब ये है कि ज़्यादा ये चैप्टर हमें अच्छे से पढ़ना है ताकि टू Scalar and vector वाला चैप्टर, ताकि हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर हों और हम NTS के पास पेपर में ईजिली MCQs को करेक्ट सॉल्व कर सकें। आज के लिए इतना ही। सो फ्रेंड्स, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।